नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार और आज हम लोग बात करेंगे SUMXMY2 FUNCTION के बारे में। ठीक है, तो ये फंक्शन कहाँ पे मिलेगा मैं बता रहा हूं और इसका पूरा डिटेल में जाएंगे, कैसे यूज करते हैं, क्या इसका यूज है। ठीक है, तो उसके लिए हम लोग जो है इस फार्मूला को देखने के लिए SUMXMY2, ठीक है, तो ये जो हमको फार्मूला टैब में Math & Trig जो है, Math & Trig में जाने के बाद जो है यहाँ पे मुझे ये फंक्शन आता है एम SUMXMY2, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये फंक्शन है। ठीक है, तो इसको किस तरह से यूज करते हैं, देखिए इसको यूज करने के लिए मैं एक रेडीमेड फॉर्मेट बनाया हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बेसिकली SUMXMY2 बोला जाए तो इसका मतलब होता है सम करना है x माइनस वाई का स्क्वायर को। ठीक है, तो ये देखिए कि मैं कुछ यहाँ पे लिया हुआ हूं, उसको मैं यूज करके बताता हूं, फिर डिटेल में देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे x का कुछ वैल्यू है, y का कुछ वैल्यू है। ठीक है, और यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं, क्या यूज करके मैं दिखा रहा हूं, फार्मूला SUMXMY2, ठीक है, तो इस फंक्शन को हम लोग किस तरह से यूज करेंगे। अगर इस फंक्शन को अगर फार्मूला में टाइप किया तो अभी पूछ रहा है एरे x, x का वैल्यू बोलने के लिए बोल रहा है, x का जो है एरे डालने के लिए बोल रहा है, तो मैं यहाँ पे ये वैल्यू डाल रहा हूँ। ठीक है, इसके बाद जो है कोमा, ठीक है, कोमा डाल दिया। उसके बाद क्या बोल रहा है, एरे y, एरे y के लिए पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पे y का वैल्यू सेलेक्ट किया हूँ। ठीक है, इसको सेलेक्ट करने के बाद सीधा एंटर प्रेस कर रहा हूं, तो देखिए यहाँ पे जो वैल्यू आया है वो आया है 36। तो ये 36 जो वैल्यू है वो किस तरह से आया, क्या, क्योंकि यहाँ पे x और y का वैल्यू जो है आपको ये फार्मूला को यूज किया, x माइनस वाई को स्क्वायर, ठीक है, x square plus y square minus two x होता है, जो कि आपको पता है त्रिकोणमिति में पढ़े हैं। ठीक है, तो उसी फार्मूला को यहाँ पे जो है ये फार्मूला जो है ऐड करके यहाँ पे कैलकुलेट करता है। जैसे कि देखिए यहाँ x माइनस वाई का स्क्वायर कर रहे हैं इसका, तो यहाँ पे x है, ये y है। ठीक है, तो मान के चलिए मैं x का वैल्यू लिख रहा हूँ, x का वैल्यू कितना है 9, ठीक है, और y का वैल्यू कितना है, इतना को y का वैल्यू किया। ठीक है, अगर x माइनस वाई करूंगा तो कितना वैल्यू, मैं इसका थोड़ा सा ये बढ़ा दे रहा हूँ, आपका साइज बढ़ा दे रहा हूँ, थोड़ा इजी हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे चलिए x का वैल्यू लिया, y का वैल्यू लिया, x माइनस वाई करना, अभी x माइनस वाई करेंगे तो कितना होगा बोलिए, x minus nine minus three, nine minus three किया तो कितना आया देखिए 6 आया। ठीक है, नाइन माइनस थ्री किया 6 आया। अभी इसका स्क्वायर करूंगा कितना होगा, इतना इक्वल टू 6 इंटू 6 करूंगा, कितना आएगा 36, जो कि वैल्यू आपको यहाँ पे मिला हुआ है।
अगर आप इसको सॉल्व करें या आप इसको सॉल्व करें, इसी इस फार्मूला में डालेंगे, इस फार्मूला में अगर एक्स स्क्वायर, एक्स का कितना है नाइन का, नाइन का स्क्वायर, नाइन इंटू नाइन करेंगे तो कितना होगा बताइए, इतना नाइन इंटू नाइन करेंगे कितना होगा एटी वन ना। अगर वाई का स्क्वायर करेंगे इक्वल टू, अगर इसको इक्वल टू बोलेंगे वाई का स्क्वायर करेंगे थ्री इंटू थ्री कितना आएगा नाइन, ठीक है, और यहाँ पे माइनस टू एक्स वाई है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं टू एक्स वाई करता हूँ तो हूँ तो यहाँ पे इक्वल टू टू इंटू यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे ले लिया हूँ टू एक्स वाई करेंगे तो कितना होगा x nine into three equal to nine into three into two, ठीक है, टू नहीं आ रहा कोई बात नहीं, तो नाइन इंटू थ्री करेंगे, यहाँ पे टू एक्स वाई लिखेंगे तो टू, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, अगर आप नाइन इंटू दोनों को ऐड करेंगे minus nine twenty seven, twenty seven into two करेंगे तो फिफ्टी फिफ्टी सिक्स मिलेगा, टू इंटू ये कर रहा हूँ, ठीक है, तो फिफ्टी फोर आया। अगर इस वैल्यू को आप ऐड करेंगे नाइन तो कितना हो जाएगा equal to eighty one plus nine, ठीक है, तो फाइनली आपका जो रिजल्ट आएगा, ठीक है, नाइन्टी माइनस अगर इसको करूँ कितना आता है थर्टी सिक्स ही आ रहा है, जो कि आपका जो है आपका जो वैल्यू का जो फाइनल रिजल्ट है वो थर्टी सिक्स है। मतलब कि आप यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट करो या इसमें कैलकुलेट करो, दोनों में जो है आपका सेम ही मिलेगा, ठीक है। तो मैं ये सबको अभी हटा रहा हूँ, ठीक है, मैं पहले देख रहा हूँ क्या है यहाँ पे जो मेन वैल्यू है, मैं सम एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, एक्स माइनस वाई का स्क्वायर कर रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं कुछ और वैल्यू कर रहा हूँ फाइव और यहाँ पे सिक्स डाल रहा हूँ, ठीक है, दो वैल्यू अभी मैं डाल दिया यहाँ पे, तो ये किस तरह से काम करेगा वो देखिए। क्या है कि अगर यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ, क्या फार्मूला डाल रहा हूँ, equal to sum x minus y का स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर, इसमें अभी एरे वन मांग रहा है तो एरे वन मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ, कोमा, और एरे टू मांग रहा है, एरे टू का इसको सेलेक्ट किया, तो अभी देखिए इसका जो रिजल्ट आया, कितना रिजल्ट आया इसका फाइनल ये थर्टी सेवन आया। तो ये थर्टी सेवन किस तरह से हुआ है, ठीक है, तो ये थर्टी सेवन किस तरह से हुआ है उसको देखिए। पहले तो आप यहाँ पे कर लिया नाइन एक्स माइनस वाई का स्क्वायर किए थे इसमें, तो नाइन का था, नाइन आप किए वाई के लिए, थ्री था, थ्री लिखे, दोनों को माइनस किए, x माइनस वाई तो नाइन माइनस थ्री हो गया, सिक्स आ गया, ठीक है, और सिक्स का स्क्वायर आप कर दिए तो यहाँ पे थर्टी सिक्स आ गया, ठीक है, यही फार्मूला लगाए। तो अभी यहाँ पे थर्टी सेवन कैसे आया, तो उसके लिए फिर से इस रो के लिए आपने कर दिया। इस रो के लिए मैं कर रहा हूँ क्या, फाइव, यहाँ पे फाइव लिखेंगे, ठीक है, फाइव, और यहाँ पे सिक्स है तो मैं सिक्स लिखा। अभी क्या किए, सिक्स में से x minus y, five minus y करेंगे तो कितना होगा, माइनस वन होगा, ठीक है। अगर माइनस वन हुआ, अगर इसका स्क्वायर करेंगे आप तो स्क्वायर करेंगे तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, वन ही हो जाएगा, जो कि मैं इसका फॉर्मेट ये सेम फॉर्मेट में डाल रहा हूँ इसको, तो आपको इजी होगा। तो देखिए, तभी जो उसके बाद अगर दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है, इतना equal to this plus this किया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, देखिए आपका जो आंसर कितना आया थर्टी सेवन, जो कि यहाँ पे जो है आपका आंसर आ रहा है थर्टी सेवन, दोनों मैच हो रहा है, ठीक है, करेक्ट है। अभी यहाँ पे मैं कुछ चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे एट कर दे रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं एट चेंज किया तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रिजल्ट चेंज होकर फोर्टी आ गया। तो फोर्टी क्या हुआ, यहाँ पे एट चेंज किया तो यहाँ पे फाइव के जगह एट लिखेंगे, ठीक है, यहाँ सिक्स के जगह सिक्स, तो एट माइनस सिक्स करेंगे कितना होगा, टू हुआ, ठीक है, और टू को स्क्वायर करेंगे, two plus two, two into two कितना होता है फोर, तो फोर अगर करेंगे देखिए फाइनली आंसर कितना हो गया, फोर्टी हो गया, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि मतलब कि आपका जो ये वाला और ये वाला दोनों को इंडिविजुअल इस फार्मूला पे ला के यहाँ पे ऑपरेशन किया जा रहा है। यहाँ होने के बाद, ठीक है, यहाँ होने के बाद ये दोनों को फाइनली क्या कर दे रहे हैं, ऐड कर दे रहे हैं, दोनों को क्या कर रहे हैं, जोड़ दे रहे हैं, जो कि आपका जो आंसर निकल रहा है वो ये आंसर जो है आपको फाइनली ये और ये इक्वल हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग इतना नहीं करेंगे, इतना ऑपरेशन इंडिविजुअल एक एक करके एक एक करके नहीं लिखना है, डायरेक्ट हम लोग को यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे। क्या फार्मूला लगाएंगे, equal to sum x minus y two, ठीक है। अगर ये x माइनस वाई टू लगाएंगे और एरे वन एक्स वाला लेंगे इंटू एरे टू लेंगे और इसको अगर इंटर किया तो आपका जो वैल्यू ऑटोमेटिक जो है आ जाएगा। यहाँ पे कुछ चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे थ्री कर रहा हूँ, देखिए सभी कुछ यहाँ पे थ्री किया तो ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे फोर, तो फाइनली आंसर आपका फोर आ गया। तो इस तरह से हम लोग यूज करते हैं सम एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, जो कि पूरा इजी है, आप आराम से कर सकते हो। अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। और इस वीडियो में तब तक इतना ही, और मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ, न्यू थिंग के साथ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।